Hi, hello and welcome to the High Priestess Tarot. आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा स्वागत है। आई होप आप सब खुश हो, हेल्दी हो, अपना ख्याल रख रहे हो। सो, आज मैं वापस आ गई हूँ एक और ज़ोडिएक रीडिंग के साथ। आज हम लोग बात करेंगे हमारे AQUARIUS के बारे में। सो, अगर आपके चार्ट में कहीं पे भी AQUARIUS है, आप ये रीडिंग बिल्कुल देख सकते हैं, या आपको रेजोनेट कर सकता है। बट AQUARIUS याद रखना ये एक जनरल सा रीडिंग है, सो आपको जितना रेजोनेट करे उतना ही लेना है इस रीडिंग से। एंड जो भी इंफॉर्मेशन मेरे बारे में आपको चाहिए होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। So let us see AQUARIUS, शुरू करते हैं आपके यूनिवर्सल मैसेजेस के साथ। उसके बाद हम लोग देखेंगे आपका लव सिचुएशन, आपका करियर, फाइनेंसेस एंड बाकी के सब कुछ। So let us see. Okay, we have Four of Pentacles reversed. Um, I'm hearing AQUARIUS that आप kind of, uh, इस वक्त एक गिवर एटीट्यूड में हो, that is, uh, maybe आप बहुत लोगों को हेल्प कर रहे हो या मे बी आने वाले दिनों में आप बहुत लोगों को हेल्प करने का टेंडेंसी आप में हो सकता है। बट आपको ये याद रखना है कि आप खुद का प्रॉपर केयर कर रहे हो, स्पेशली आपका फिज़िकल हेल्थ का केयर। मे बी आप बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है आपको, मे बी ट्रैवलिंग कर रहे हो, मे बी ओवर टाइम वगैरह कर रहे हो, मे बी, um, छुट्टियाँ नहीं मिल रही है या, um, you know आप बस टायर्ड हो, स्ट्रेस चल रहा है लाइफ में। I feel that it is very important AQUARIUS कि आप खुद के साथ, uh, नाइंसाफ़ी ना करें, बेसिकली आप खुद को टाइम दें एंड ऑल्सो खुद का प्रॉपर, uh, ख्याल रखें, दैट इज़ प्रॉपर, uh, डाइट अपना रखे, प्रॉपरली आप पानी पिए, प्रॉपर एक्सरसाइज करें, जो भी मेडिकेशंस अगर आप लेते हो, uh, वो मेडिकेशंस ले, बेसिकली फिज़िकल, um, फिटनेस रखें जो आपको हेल्प करेगा, ठीक है, जो आपके लिए, uh, आपके लिए आसान होगा इन सारा स्ट्रेस एंड रोज़ रोज़ का ये जो लाइफ है, ये जो वर्क प्रेशर है या पढ़ाई का प्रेशर है, ये सब चीज़ों से, uh, आपको काइंड ऑफ फ्री करेगा in the month of DECEMBER first half. Okay, I also feel है बहुत सारे लोग, um, आप अगर किसी भी सिचुएशन में स्टक फील कर रहे हो इस वक्त AQUARIUS, किसी भी फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, um, जो भी है, यू नो, um, अपने वर्क सिचुएशन में, अपने फिनेंशियल सिचुएशन में आपको लग रहा है आप स्टक हो, आपको लग रहा है आपके पास पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं है, आपके पास पूरी सच्चाई आपको पता नहीं है। आई सी दैट, uh, कुछ खुलासे होने वाले हैं आपके सामने, किसी इंसान के बारे में, किसी सिचुएशन के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में हो सकता है जिससे आप अपना डायरेक्शन अच्छे से पता लगा पाओ या जिससे आपको पता चले दैट आपको कौन से डायरेक्शन में मूव करना है, आपको वो क्लैरिटी मिले दैट आपको नेक्स्ट क्या करना है, कौन सा एक्शन, कौन सा स्टेप लेना है। सो, हो सकता है ये किसी का राज आपके सामने आ रहा हो या आप कोई राज खोल रहे हो या आपको कोई आइडिया वगैरह आ रहा हो जहाँ से आप काइंड ऑफ इन्वेस्टिगेट कर रहे हो कुछ एंड आपको कुछ पता चल रहा है जो आपके सामने बहुत सारे डायरेक्शंस ओपन कर रहे हैं, जो आपको फ्रीडम दे रहे हैं आ, कि आप वही करें जो आपको सही लगे या जो आपका दिल या दिमाग आपसे कहे। I also see that there is some kind of financial freedom. कुछ लोग आप में से आप अपना घर ले रहे हो या आप मूव आउट कर रहे हो अपने घर से, आप अपने नौकरी या जो भी करते हो, आपका जो इनकम है उसके भरोसे आप काइंड ऑफ uh, कुछ परचेज कर रहे हो या आप इनकम करना शुरू कर रहे हो, चाहे वो जितना भी छोटा सा रकम क्यों ना हो आ, या जितना भी बड़ा क्यों ना हो रकम, बट I सी आप इंडिपेंडेंट हो रहे हो, ठीक है। कोई भी सिचुएशन जहाँ पे आपको स्टक फील होता था, आप फाइनली रिलैक्स्ड फील कर रहे हो AQUARIUS। आपको फाइनली लग रहा है कि आपके सर से एक एक लोड, एक बोझ जो था कंफ्यूजन का, you know सच ना पता होने का या किसी you know Raj, mystery type of a situation, I feel that वो खुलासा हो रहा है, वो बोझ आपके सर से हट रहा है AQUARIUS, ठीक है, DECEMBER फर्स्ट हाफ में। Uh, थोड़ा सा यहाँ पे रिकन्सिलिएशन एनर्जी है, बट इसको मैं आपके लव सिचुएशन में चेकआउट uh, करूँगी कि what is this trying to tell me. So let us move to your love situation AQUARIUS and देखते हैं क्या जान सकते हैं हम लोग। Let us see. AQUARIUS is in love spirit. DECEMBER first half. Okay. Wow, we have the Ten of Swords, Nine of Pentacles. So definitely I see बहुत सारे लोग um, kind of आप किसी रिलेशनशिप से खुद को फ्री कर रहे हो, किसी मैरिज से, नाइट ऑफ कप्स, खुद को फ्री कर रहे हो आप। uh, बहुत सारे लोग आप किसी रिलेशनशिप से निकल रहे हो या या निकले हो बस रिसेंटली, आपका सेपरेशन ब्रेकअप हुआ है या डिवोर्स आपने फाइल किया है या ऐसा कुछ। फॉर सम ऑफ यू यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट हो सकता है आपके साइड से या आपके पर्सन के साइड से। बट I सी कुछ लोगों के लिए आपके पास्ट पर्सन फिर से एक बार आने की कोशिश कर सकते हैं आपके लाइफ में, या फिर आप ये कोशिश कर सकते हो उनके लाइफ में वापस एंट्री लेने की। अगर ऐसा आपका सिचुएशन नहीं है, I see new love coming in, ठीक है, नए लोग, नए ऑफर्स आपके लिए आते हुए, चाहे आप सिंगल हो या आपका बस रिसेंटली ही ब्रेकअप हुआ है या डिवोर्स हुआ है, सेपरेशन जो भी हुआ है। न्यू लव बहुत लोगों के लिए यहाँ पे आ रहा है एंड ये लव आपका स्टार्ट होगा। आई फील किसी सोशल जगह पे, लाइक या तो आपका कोई फ्रेंड का म्यूचुअल फ्रेंड आपको प्रपोजल भेजे, या आप किसी को किसी पार्टी में या किसी वेडिंग एनिवर्सरी या किसी फंक्शन, फैमिली फंक्शन वगैरह में मिल रहे हो जो पर्सन आपको ये ऑफर कर रहे हैं, या आप काइंड ऑफ फ्रेंड्स के साथ जा रहे हो एंड कोई फ्रेंड आपको ये प्रपोजल भेजे दैट वो आपको पसंद करते हैं एंड इतने दिनों तक में भी उन्होंने आपको बताया नहीं। So I see new love coming in, but ये न्यू लव ऐसे किसी पर्सन से होने के ज़्यादा चांसेस है जिसे आप ऑलरेडी जानते हो एंड uh, जिसके साथ आपका कोई पहले लव हिस्ट्री नहीं रहा है, ठीक है, जो आपका पहले कभी आपका कोई एक्स नहीं है, आपके फ्रेंड हो सकते हैं या अननोन स्ट्रेंजर या uh, आप बस फ्रेंडशिप किए ही हो इस पर्सन से, ऐसे कोई पर्सन हो सकते हैं uh, जो मे भी अपना लव आपके लिए uh, बताए आपको आके अपने फीलिंग्स के बारे में। एंड बहुत सारे लोगों के लिए आप बेसिकली इस वक्त सिंगल रहना चाहते हो। I see this is self love because आप रिसेंटली किसी सेपरेशन वगैरह के थ्रू गए हो एंड आप काइंड ऑफ खुद के सेल्फ लव हीलिंग पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हो। आप खुद को वो सारा प्यार दे रहे हो जो आज तक आप गलत लोगों को देते आए हो या whatever the situation is. Okay, um, and especially singles, I see new love coming in, especially जो लोग रेडी हो न्यू लव के लिए, रेडी हो, आप काइंड ऑफ हील्ड हो चुके हो। I see new love basically. Okay, so let us see जो लोग किसी से डील कर रहे हो या आपके पर्सन में जो आपके माइंड में जो भी पर्सन है uh, उनका situation. Eight of eight of swords. या बहुत सारे लोगों का AQUARIUS आपके जो एक्स है या आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे थे, um, ये पर्सन अभी तक इस सिचुएशन से निकले नहीं है। ये पर्सन अभी भी काइंड ऑफ आपके साथ स्टक फील करते हैं AQUARIUS. एंड ऑल्सो ये पर्सन काइंड ऑफ क्यूरियस है कि आपके लाइफ में क्या चल रहा है। सो, अगर ये आपका कोई एक्स है जिसके बारे में <clears throat> आज आप जानने की कोशिश कर रहे हो, आई सी ये पर्सन आज भी आपके लाइफ के बारे में क्यूरियस है, ये जानना चाहते हैं आपके लाइफ में क्या चल रहा है। एंड um, ये ऑलमोस्ट उस जगह पे खड़े हैं जहाँ पे ये कंफ्यूज है कि मैं कम्प्लीटली वॉक अवे करूँ, कम्प्लीटली मूव ऑन करूँ या मैं रुक जाऊँ, मैं वेट करूँ AQUARIUS के लिए। सो ये ये पर्सन उस जगह पे खड़े हैं। अगर ये कोई न्यू पर्सन है AQUARIUS, आई फील दैट ये पर्सन काइंड ऑफ आपको और भी अच्छे से जानने की कोशिश कर रहे हैं। ये पर्सन आपके और भी क्लोज <clears throat> होना चाहते हैं, ये पर्सन और भी आपको यू नो नज़दीक से जानना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं। um, ये पर्सन क्यूरियस है दैट आप लोगों का फ्यूचर कैसे क्या हो सकता है, आप क्या सोच रहे हो, आपके प्लान्स क्या है। सो ये पर्सन आपको और भी करीब से जानना चाहते हैं बेसिकली AQUARIUS. सो Uh, ये जनरल रीडिंग है, सो जैसे आपको रेजोनेट करे वही मैसेज आप लेना इस रीडिंग से। एंड बेसिकली एक्स अगर है डेफिनेटली ये पर्सन आज भी आप पे स्टक है। मुझे ये पर्सन का कोई भी एक्शन लेते हुए मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं इस वक्त। मे बी आपको सोशल मीडिया वगैरह में स्टॉक कर रहे हैं या किसी फ्रेंड वगैरह से पूछ रहे हैं आपके बारे में, बट कोई डायरेक्ट एक्शन मुझे इस वक्त इस पर्सन से नज़र नहीं आ रहा है। But I can say that ये पर्सन श्योर नहीं है। अ, अगर ये पास्ट पर्सन है या अगर इनके साथ इस वक्त आपका कोई भी कनेक्शन कम्युनिकेशन नहीं है, आ, ये पर्सन काइंड ऑफ कंफ्यूज्ड है दैट क्या इनको वेट करना चाहिए या इनको कम्प्लीटली मूव ऑन कर जाना चाहिए, बिकॉज अभी भी थोड़े बहुत फीलिंग्स बचे हुए हैं, अभी भी थोड़ा सा वो बॉन्डिंग बचा हुआ है जहाँ पे ये पर्सन कम्प्लीटली मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। एंड अगर न्यू पर्सन है तो as I said, okay, so अगर मैं Zodiacs की बात करूँ, मेरे पास है Gemini, Capricorn, um, Cancer, Pisces. Okay, so let us move on and देखते हैं, uh, आपका career situation. Aquarius, that's your, um, career situation for December first half. Okay, Knight of Cups. Uh, maybe आप ट्रैवल कर रहे हो कहाँ कहीं पे, uh, या आपको ऑफर्स आ रहे हैं। ओके, कुछ लोगों के पास यहाँ पे दो चॉइसेस है, या तो आप मे बी, um, आप अब्रॉड शिफ्ट होना चाहते हो या आप इंडिया में रहना चाहते हो, या बेसिकली आप कहीं और जाना चाहते हो, या तो अपने, um, बेसिकली खुद के देश में रहने की कोशिश कर रहे हो। सो वो आपके लिए एक चॉइस आ सकता है DECEMBER में। मे बी आपको अपना फ्यूचर या अपना करियर प्लान करना पड़ सकता है, uh, रिगार्डिंग लाइक बेस्ड ऑन आप क्या करना चाहते हो। Um, कुछ लोगों को ऐसा फील हो रहा है दैट आपका जो इनकम लेवल है या आपका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है अपने काम से, अपने बिजनेस, अपने जॉब, अपने पढ़ाई लिखाई से, वो थोड़ा सा कम हो गया है या वो, वो थोड़ा सा घट गया है कंपेयर टू मे बी आप पहले बहुत ज़्यादा वर्कलोड ले पाते थे, स्ट्रेस ले पाते थे, आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर पाते थे, बट अब आपको लगने लगा है दैट वो सिचुएशंस चेंज हो गया है या आप इतना मेहनत नहीं कर पा रहे हो या थोड़ा सा मेहनत के बाद आपको थकान महसूस हो रहा है या आप काइंड ऑफ बोर्ड हो, आपको काइंड ऑफ सेटिस्फैक्शन नहीं है। सो ये जो सारे थोड़े से लो फीलिंग्स है वो आ सकता है DECEMBER फर्स्ट हाफ में AQUARIUS, बट आई फील आपको डरना नहीं है इन फीलिंग्स से, बिकॉज आप जितना भी मेहनत किए हो, आप जितना भी सक्सेस लाए हो you know अपनी ज़िंदगी में, चाहे वो कितना भी छोटा सा सक्सेस हो, जितना भी बड़ा सक्सेस हो, I feel अगर आप एक बार लाए हो आप बार बार ला पाओगे, ठीक है। सो डोंट कंपेयर योरसेल्फ, या ये मत सोचना कि पहले ऐसा था अब ऐसा नहीं है, या पास्ट को प्रेजेंट में खींचने की कोई ज़रूरत नहीं है। पास्ट आपका अच्छा रहा हो, बुरा रहा हो, डज नॉट मैटर। प्रेजेंट आपके हाथों में है, प्रेजेंट आपके कंट्रोल में है। सो आपका फ्यूचर वही होगा जो आप आज करते हो AQUARIUS। सो इवन इफ़ आपको फील हो सकता है दैट आप प्रोडक्टिव नहीं हो, आपसे काम उतना जल्दी में नहीं हो रहा है, या आपको काइंड ऑफ अपना मन चाहा काम नहीं मिल रहा है, या आपको प्रॉपर ऑफर्स नहीं आ रहे हैं, आपका जो पढ़ाई लिखाई है उसमें मन नहीं है, या वो करने में आपको अच्छा नहीं लग रहा है, या आपको किसी भी बात का रिग्रेट है आपके करियर चॉइस को लेके, spirit is showing you Aquarius that आप इस सिचुएशन को ओवरकम कर पाओगे विथ डिटर्मिनेशन। अगर आप मेहनत करोगे आपका ये सिचुएशन ओवरकम हो जाएगा। आप जो डर रहे हो वो मेहनत से डर रहे हो, आप काइंड ऑफ खुद पे वो कॉन्फिडेंस खो रहे हो जो आपको इस वक्त ज़रूरत है। सो, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, चाहे कुछ भी हो जाए, पीछे मुड़ के पास्ट के बारे में नहीं सोचना है। DECEMBER में आपको ज़्यादा डिटर्मिनेशन फील नहीं होगा कि आप काम करें या हार्ड वर्क करें या पूरा पूरा दिन प्रोडक्टिव रहे, बट आपको खुद को थोड़ा सा पुश करना है, थोड़ा सा आपको you know एक्टिव रहना है आ, कि आप बेसिकली अपना बेसिक काम उतार पाओ, ठीक है। एंड ऐसा करते करते यू विल सी दैट ये जो एक फेज़ है, टाइम स्पैन है, टाइम फेज़ है, वो बीत चुका है। Okay, so that is what I am seeing for you Aquarius. Don't worry, don't stress. Thank you so much for watching. अगर ये आपको अच्छा लगा हो, रेजोनेट किया हो, तो please do like, share and subscribe to the channel. Be a part of this family. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। Till then, take care and goodbye.